ADMISSION of a partner. अगली क्लास में इस चैप्टर को पूरा फिनिश कर देंगे। आज हम शुरू करने जा रहे हैं ADMISSION of a partner का रिवीजन। बहुत ध्यान से, बहुत अच्छे समझना, और मैं आपको बिल्कुल डीपली एक एक पॉइंट अच्छे से सारा का सारा रिवीजन करा दूंगा। कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो सबसे पहले उसे सारे के सारे पुराने पार्टनर से सहमति लेनी पड़ेगी। With the consent of all partners a new partner can be admitted. सारे पार्टनर की सहमति से, सारे पार्टनर के कंसेंट से ही नया पार्टनर बिजनेस में आ सकता है। तो कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है, कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो उसे पुराने पार्टनर से सहमति लेनी पड़ेगी। बिना पुराने पार्टनर से सहमति लिए कोई भी नया पार्टनर बिजनेस में नहीं आ पाएगा, ध्यान रखना। क्लियर है यहां तक? तो कोई भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो सबसे पहले उसे पुराने पार्टनर से कंसेंट लेना पड़ेगा। सारे पार्टनर हाँ बोलेंगे तभी नया पार्टनर जो है वो बिजनेस में आएगा। जब पुराने सारे पार्टनर अग्री करेंगे, पुराने सारे पार्टनर यस बोलेंगे, तभी नया पार्टनर बिजनेस में आ पाएगा। अदरवाइज नया पार्टनर बिजनेस में एडमिट नहीं हो पाएगा किसी भी कीमत। क्लियर है यहां तक? चलो नेक्स्ट, sacrificing Ratio का फॉर्मूला क्या होता है? आप सबको पता है कि कोई भी पार्टनर अगर बिजनेस में आता है तो पुराने पार्टनर जो है वो क्लास क्या करेंगे, सैक्रिफाइस करेंगे। तो sacrificing Ratio का जो फॉर्मूला है वो आएगा old ratio minus new ratio. Sacrificing ratio का फॉर्मूला क्या है class? Old ratio minus new ratio. हम ओल्ड में से न्यू घटाएंगे तो क्या आएगा क्लास? sacrificing Ratio आ जाएगा। अब इस एडमिशन में कुछ एंट्रीज होती हैं, बेसिक जर्नल एंट्री। तो कभी भी नया पार्टनर अगर बिजनेस में आएगा, अगर नया पार्टनर क्लास बिजनेस के अंदर आता है तो सबसे पहले वो कैपिटल लेकर आएगा। नया पार्टनर अगर बिजनेस के अंदर आएगा तो कैपिटल लेकर आएगा। तो जब वो कैपिटल लेकर आएगा तो हम एंट्री पास करेंगे कैश अकाउंट डेबिट या bank account debit to C's capital to premium for goodwill. हम एंट्री पास करेंगे कैश अकाउंट डेबिट या बैंक अकाउंट डेबिट। देखो जनरली क्या है, वो चेक से लेके आएगा तो बैंक लिख दोगे और कैश लेके आएगा तो कैश लिख दोगे। तो cash account debit, bank account debit to, अ, जो है C's capital account to premium for goodwill. दो चीज लाता है वो, एक अपने हिस्से की कैपिटल, एक अपने हिस्से की गुडविल। तो आप एंट्री पास करोगे Cash account debit, bank account debit या कैश या bank account debit to C's capital account, to C's capital account, ये आपने ध्यान रखना है। अगर जैसे ही वो प्रीमियम लेकर आएगा, जैसे ही वो प्रीमियम लेके आएगा, पुराने पार्टनर इस प्रीमियम को बांट देंगे। तो ये जो गुडविल वो लेके आ रहा है ना, पुराने पार्टनर इसे आपस में बांट लेंगे, तो एंट्री होगी premium for goodwill account debit to A to B, और ये किस रेशियो में होगी, sacrificing Ratio. और sacrificing Ratio की फॉर्मूला क्या होता है क्लास, ओल्ड माइनस न्यू। बेटा आप इसे कंबाइन भी कर सकते हो, आप इसे अलग-अलग भी कर सकते हो, मर्जी आपकी है। आप चाहो तो कंबाइन भी पास कर सकते हो एंट्री, और आप चाहो तो अलग-अलग भी एंट्री पास कर सकते हो। क्लियर है यहाँ तक? तो नया पार्टनर कैपिटल लाएगा, कैश टू कैपिटल। नया पार्टनर गुडविल लाएगा तो cash to premium for goodwill. और जैसे ही वो प्रीमियम लेके आएगा, पुराने पार्टनर इसे आपस में बांट देंगे, premium for goodwill account debit to A to B, premium for goodwill account debit to A to B. और ये किस रेशियो में बटेगा क्लास, ये बटेगा आपका sacrificing Ratio में। Premium for goodwill account debit to A to B, और ये किस रेशियो में बटेगा क्लास, ये बटेगा आपका sacrificing Ratio में। ओके चलो, अगर कभी नया पार्टनर गुडविल नहीं लेके आ पाता, सिचुएशन ऐसी है कि new partner is unable to bring his share of goodwill in cash, नया पार्टनर गुडविल लेकर नहीं आ पाया मान लो, when new partner is unable to bring his share of goodwill in cash, तो आप एंट्री पास करोगे न्यू टू ओल्ड। अब न्यू करंट भी लिख सकते हो और न्यू कैपिटल भी। तो एंट्री क्या होगी, new partners capital account debit to old partners capital account, और ये किस रेशियो में होगा क्लास, यहाँ पे sacrificing Ratio में। क्लियर है, न्यू टू ओल्ड। क्लियर है यहाँ तक? बेटा देखो, अगर आपके टोटल 50 पार्टनर्स हैं तो आप नया पार्टनर एडमिट कर ही नहीं पाओगे, क्योंकि आपकी लिमिट जो है वो फिल, फुल हो गई है। तो मैक्सिमम जो लिमिट है वो 50 की है। तो अगर 50 पार्टनर है, आप कोई नया पार्टनर बिजनेस में एडमिट करना चाहते हो तो नया पार्टनर आप बिजनेस में एडमिट नहीं कर पाओगे। क्लियर है यहाँ तक? क्योंकि 50 की जो है वो लिमिट है। तो अगर 49 है फिर तो ठीक है। क्लियर है यहाँ तक? अगर 49 है फिर तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। अगर आपके पास पहले से जो है वो फोर्टी एट, 48 है और आप नया लाना चाहते हो, या 49 है, कोई भी एक मना कर देगा तो नहीं आएगा, बस आप ध्यान रखना। कोई भी क्लास अगर आपको मना कर देगा तो उस सिचुएशन में कोई भी अगर आपको मना कर देता है तो आप बिजनेस में एडमिट नहीं हो सकते, बस आपने ध्यान रखना है। एक ने मना कर दिया तो भी आप बिजनेस में एडमिट नहीं हो पाओगे। क्लियर है यहाँ तक? चलो, तो कैपिटल लाने की एंट्री कैश टू कैपिटल, और गुडविल लाने की एंट्री कैश टू प्रीमियम, और लाते ही बढ़ जाएगा प्रीमियम टू ए बी, किस रेशियो में, sacrificing Ratio में। और अनेबल है यानी कि ना लाने की एंट्री तो न्यू टू ओल्ड, ध्यान रखना ना लाने की एंट्री क्या होती है, new to old, new to old. Okay, अच्छा, when old partner withdraw the amount of goodwill bring by the new partner, जब पुराने पार्टनर उस गुडविल को विड्रॉ करते हैं जो नया पार्टनर लेके आ रहा है, when old partner withdraw the amount of goodwill bring by new partner, when old partner withdraw the amount of goodwill by new partner, class जब ओल्ड पार्टनर गुडविल को विड्रॉ कर लेते हैं, जब ओल्ड पार्टनर गुडविल को विड्रॉ करेंगे तो आप एंट्री क्या पास करोगे, ओल्ड टू गुडविल। क्लियर है यहां तक क्लास? ओल्ड टू गुडविल। जब ओल्ड पार्टनर गुडविल को विड्रॉ करेंगे, ठीक है क्लास यहां तक, when old partner withdraw the amount of goodwill, sorry, तो एंट्री क्या करोगे, ओल्ड टू कैश करोगे। क्या एंट्री करोगे, old to cash. Okay, old to cash करोगे। क्लियर है यहां तक? When old partner withdraw the amount of goodwill bring by the new partner, तो एंट्री होगी old partners capital account debit to cash, और ये भी किस रेशियो में होगी, sacrificing Ratio में। और अगर एग्जिस्टिंग बैलेंस शीट में कोई गुडविल है, बेटा सुनो, चेंज इन पीएसआर में भी मैंने यही चीज पढ़ाया था, change in profit sharing ratio में भी मैंने यही सेम चीज पढ़ाया था आपको। मैंने कहा था कि अगर एग्जिस्टिंग बुक्स में कोई गुडविल है, अगर एग्जिस्टिंग बुक्स में कोई गुडविल है तो उस सिचुएशन के अंदर आप उसे राइट ऑफ करोगे। और राइट ऑफ की एंट्री मैं आपको पिछली क्लास में ही बता चुका हूँ, राइट ऑफ की एंट्री मैं आपको पिछली क्लास के अंदर ही बता चुका हूँ। राइट ऑफ करने की एंट्री क्या होती है, ओल्ड, ओल्ड टू गुडविल। क्या एंट्री होती है क्लास राइट ऑफ की, ओल्ड टू गुडविल। ओके, अच्छा, अगर कोई प्राइवेटली गुडविल की पेमेंट करता है, अगर कोई पार्टनर प्राइ, हाँ हर चैप्टर में बेटा ओल्ड टू गुडविल तो हर चैप्टर में, और ये इकलौती ऐसी एंट्री है जो किस रेशियो में होगी, ओल्ड रेशियो में। ये अकेली ऐसी एंट्री है जो किस रेशियो में होगी क्लास, ओल्ड रेशियो में। तो आपने क्लास ध्यान रखना है कि अकेली ऐसी एंट्री है जो आप किस रेशियो में करोगे, ओल्ड रेशियो में। When there is an existing goodwill in old balance sheet, तो क्लास उसे किस रेशियो में आपने राइट ऑफ करना है, ओल्ड रेशियो में। ओके, चलो यहाँ तक तो हो गया सारा का सारा। तो एंट्रीज तो आपको सारी की सारी क्लियर हो गई। एक बार मेरे साथ रिपीट करो। नया पार्टनर कैपिटल लाएगा तो क्या एंट्री पास करोगे बेटा, नया पार्टनर कैपिटल लाएगा तो बोलते बोलते कर लो, cash account debit to C's capital account. नया पार्टनर गुडविल लाएगा तो क्या एंट्री पास करोगे, cash account debit to premium for goodwill, cash account debit to premium for goodwill account. लाते ही बट जाएगा प्रीमियम, तो आप एंट्री क्या पास करोगे, premium for goodwill to A और बी, किस रेशियो में, सेक्रीफाइसिंग। ना लाने की एंट्री क्या होगी, न्यू टू ओल्ड। आप करंट में भी लिख सकते हो, कैपिटल में भी, मर्जी आपकी है, ठीक है। ये किस रेशियो में होगी, सेक्रीफाइसिंग। अगर पुराने पार्टनर जो नया पार्टनर गुडविल लेकर आएंगे, पूरा बेटा देखो राइट ऑफ तो होगा ही होगा, अपने आप करना है, बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप करना है।
पुराने पार्टनर गुडविल को विड्रॉ करेंगे जो नया पार्टनर लेके आ रहा है, तो क्या करेंगे क्लास, ओल्ड टू कैश। क्या एंट्री पास करेंगे, A debit B debit to cash. अगर पुरानी बैलेंस शीट में कोई गुडविल है तो राइट ऑफ करेंगे तो ओल्ड टू गुडविल। अगर ओल्ड बैलेंस शीट में कोई गुडविल है तो राइट ऑफ करोगे तो एंट्री होगी ओल्ड टू गुडविल। किस रेशियो में क्लास होगी, ओल्ड रेशियो में, और बाकी सारी की सारी एंट्री सेक्रीफाइस। बेटा एंट्री प्लीज मत भूलना, बड़ा चैप्टर है, आराम से घर पे रिवीजन करना और एंट्री प्लीज मत भूलना, एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट है। जितनी भी एंट्रीज हैं, खासतर एडमिशन चैप्टर में एंट्रीज आर मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो आप ध्यान रखना एडमिशन चैप्टर के अंदर जो एंट्री है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लीज़ आप इसे भूलना मत। ओके, चलो जरा एक बार ये क्वेश्चन करते हैं फटाफट, न्यू रेशियो निकालते हैं जरा एक बार, फटाफट आ जाओ, नई रेशियो निकालते हैं, न्यू रेशियो कैलकुलेट करते हैं। नरेश और नमित रेशियो कितनी है, टू बाई थ्री और वन बाई थ्री। नरेश और नमित रेशियो कितनी है, टू बाई थ्री और one by three. They admit Nimesh into partnership for twenty fifth share of profit. इन्होंने निमेश को एडमिट कर लिया ट्वेंटी फोर्थ के लिए। मैं तो नरेश और नमित, ठीक है, रेशियो क्या है, two by three one by three. इन्होंने निमेश को एडमिट कर लिया, किसको एडमिट कर लिया, निमेश को, कितने के लिए, twenty five percent. Twenty five percent का मतलब क्या होता है, one by four. Nimesh acquire the share from old partners in the ratio of three ratio two. तो जो निमेश है अपना हिस्सा ले रहा है नरेश से और नमित से, किससे, नरेश से और नमित से, किस रेशियो में, थ्री रेशियो टू में, यानी three by five two by five. Clear है यहां तक? किस रेशियो में ले रहा है class, three by five two by five, three by five two by five. किस रेशियो में ले रहा है class, three by five two by five. तो वन बाई फोर का थ्री बाई फाइव जो कि बनेगा थ्री बाई ट्वेंटी, और वन बाई फोर का टू बाई फाइव जो कि बनेगा टू बाई ट्वेंटी। तो नरेश थ्री बाई ट्वेंटी देगा निमेश को, और जो नमित है वो देगा कितना class, two by twenty. Okay, तो जो नरेश है, जो नरेश है उसका हिस्सा है टू बाई थ्री, माइनस कर देंगे थ्री बाई ट्वेंटी, और जो नमित है उसका हिस्सा है वन बाई थ्री, माइनस कर देंगे टू बाई ट्वेंटी, और जो निमेश है वो तो आपको पता ही है क्लास कितने के लिए आ रहा है, निमेश आ रहा है वन बाई फोर्थ शेयर के लिए। ओके, तो ये आ जाएगा क्लास, एलसीएम कितना आएगा ट्वेंटी का और थ्री का, चेक करो ट्वेंटी थ्री कितना आएगा, सिक्सटी आएगा, सिक्सटी।
तो चालीस और ये आएगा नाइन, कितना आएगा class thirty one by sixty, LCM आएगा ये सिक्सटी आएगा, बीस माइनस छः। देखो जो निमेश है ये वन बाई फोर के लिए आ रहा है, जो निमेश है वो कितने के लिए आ रहा है क्लास वन बाई फोर के लिए, और निमेश अपना हिस्सा थ्री रेशियो टू में ले रहा है, ठीक है, ओल्ड पार्टनर से। तो जो भी निमेश का शेयर है वन बाई फोर, उसका थ्री बाई फाइव यानी कि क्लास थ्री बाई ट्वेंटी वो लेगा नरेश से, और वन बाई फोर का टू बाई फाइव जो कि बनेगा टू बाई ट्वेंटी वो किससे लेगा क्लास, वो लेगा नमित से। तो आप माइनस कर दोगे आ जाएगा क्लास ट्वेंटी में सिक्सटीन तो फोर्टीन बाई सिक्सटी, और इसको हम लोग साठ कैसे बनाएंगे, पंद्रह बाई पंद्रह, पंद्रह अपॉन सिक्स, सॉरी साठ आएगा ना, पंद्रह चौके साठ, तो रेशियो कितना बनेगा thirty one ratio fourteen ratio fifteen. Check करो ये आ रहा है क्लास थर्टी वन फोर्टीन फिफ्टीन, तो ये आ गया न्यू रेशियो। तो इस तरीके से आप न्यू रेशियो आराम से कैलकुलेट कर लोगे, कोई दिक्कत परेशानी नहीं आएगी, आप आसानी से न्यू रेशियो कैलकुलेट कर लोगे, क्योंकि वन मार्क में न्यू रेशियो वाले क्वेश्चन पूछ सकता है, तो इसीलिए मैं इस चैप्टर में आपको वन मार्क में न्यू रेशियो वाले क्वेश्चंस को करा रहा हूँ, ठीक है। वन मार्क में क्वेश्चन बिल्कुल पूछ सकता है, इसीलिए ध्यान रखना, ये आपको प्रैक्टिस करनी है इसकी। चलो नेक्स्ट देखते हैं सेवनटीन क्वेश्चन आना क्लास जरा सेवनटीन क्वेश्चन पे, come to seventeen question, come to question number seventeen. A B C तीन पार्टनर्स हैं क्लास, चेक करो, ए बी सी तीन पार्टनर्स हैं, रेशियो है two by five, two by five, one by five, और D is admitted as a new partner for one six share. Class D कितने के लिए एडमिट हुआ है, वन बाई सिक्स शेयर के लिए। C will retain his original share, calculate the new profit sharing ratio and sacrifice ratio. Class मेरी बात समझना, सेवनटीन क्वेश्चन मैं ऊपर कर रहा हूँ, देखो सॉल्यूशन कैसे होगा। जो जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन है वो सब रखे हैं मैंने। कभी भी अगर आपको ऐसा बोलता है ना कोई कोई पार्टनर अपना शेयर रिटेन करेगा तो आप उसको नए पार्टनर की तरह ट्रीट करोगे, बस इतनी रूल रूल ध्यान रखना। कोई भी पार्टनर अगर कहता है कि मैं अपना शेयर सेम रिटेन करूंगा, जो मेरा शेयर है मैं सेम रिटेन करूंगा, तो आप समझ जाना क्लास कि जो भी नया पार्टनर है, अगर कोई भी पार्टनर कहता है कि मैं अपना सेम जो शेयर है वो रिटेन करूंगा, तो आपने क्लास ध्यान रखना है इस बात का, उसको आप नए पार्टनर की तरह ट्रीट कर दो। तो सी को एज अ न्यू पार्टनर की तरह आप ट्रीट कर दो, तो जो सी का हिस्सा आएगा वो वन बाई फाइव है, वन बाई फाइव रहेगा, ठीक है।
सी को उठा के वहाँ भेज दो, सी का हिस्सा कितना है वन बाई फाइव। ओके, तो अब आप पूरे फर्म की प्रॉफिट को वन मान लो, पूरे फर्म की प्रॉफिट को आप वन मान लो, वन में से सी का हिस्सा घटा दो वन बाई फाइव, डी का हिस्सा घटा दो वन बाई सिक्स, तो ये सिक्स फाइव का एलसीएम कितना आएगा थर्टी, सिक्स और फाइव का जो एलसीएम आएगा वो क्लास कितना आएगा, वो आएगा थर्टी। तो यहाँ पे आ जाएगा thirty minus six minus five, तो आएगा नाइनटीन अपॉन थर्टी। ये किसका है बताओ जरा, ये वन तो पूरे फर्म की प्रॉफिट थी, आपने सी का और डी का घटा दिया तो नाइनटीन बाई थर्टी किसका है, नाइनटीन बाई थर्टी किसका है क्लास बताओ जरा, नाइनटीन बाई थर्टी किसका है, नाइनटीन बाई थर्टी ए का और बी का है, ए का और बी का है। तो मुझे बताओ ए को कितना मिलेगा इस नाइनटीन बाई थर्टी का, ए और बी का रेशियो कितना है टू बाई फोर, बी को भी कितना मिलेगा इस नाइनटीन बाई थर्टी का टू बाई फोर, और सी का तो है ही वन बाई फाइव, सी का तो है ही वन बाई फाइव, और डी का कितना है क्लास वन बाई सिक्स। तो ये आ जाएगा क्लास, तो कट जाएगा नाइनटीन बाई सिक्सटी आएगा, ये ये भी कट जाएगा, ये भी आएगा नाइनटीन बाई सिक्सटी। इस पाँच को साठ कैसे बनाओगे, बारह से मल्टीप्लाई करोगे और इसको क्या करोगे आप दस से मल्टीप्लाई करोगे ताकि साठ बन जाए। तो आंसर आ रहा है नाइनटीन नाइनटीन ट्वेल्व और टेन, ये आ गया आंसर नाइनटीन। जो चारों का लेना है, तीनों का नहीं, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेल्व और टेन। आपने क्लास चारों का लेना है, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेल्व और टेन। क्या करना है क्लास, नाइनटीन नाइनटीन ट्वेल्व और टेन, आपने ऐसे करना है। ओके चलो क्लियर है यहाँ तक, चलो डन हो गया यहाँ तक क्लास सबका। जरा आ जाओ क्लास एटीन क्वेश्चन में फटाफट, एटीन क्वेश्चन पे आ जाओ, एटीन क्वेश्चन पे क्लास एटीन क्वेश्चन पे आ जाओ, come to eighteen question, numbering wise eighteen question पे आओ, चेक करो बनाओ, कम टू एटीन क्वेश्चन। अमित और विद्या रेशियो कितनी है थ्री रेशियो टू। चिंतन को एडमिट कर लिया, who acquire one fifth of his share from Amit and four by twenty fifth share from Vidya, calculate new ratio and sacrificing ratio. आपको न्यू रेशियो निकालना है और sacrificing Ratio निकालना है इसके अंदर। अब इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपने दिमाग लगाना है, इस क्वेश्चन में थोड़ा सा आपने दिमाग लगाना है। क्लियर है यहाँ तक?
तो कैसे करेंगे क्लास, चेक करो। अमित और विद्या, इनकी रेशियो है three by five, two by five, ठीक है। एडमिट कर लिया किसने, किसको एडमिट किया है क्लास, चिंतन को। और चिंतन अपने हिस्से का वन बाई फिफ्थ शेयर, चिंतन का जो भी हिस्सा है, बेटा सुनो मुझे कुछ नहीं पता चिंतन का क्या हिस्सा है, तो चिंतन का जो भी हिस्सा है, चिंतन का जो भी हिस्सा है उसका वन बाई फिफ्थ शेयर वो किससे ले रहा है क्लास, अमित से ले रहा है। मुझे नहीं पता चिंतन का शेयर कितना है, उसका वन बाई फिफ्थ शेयर वो अमित से ले रहा है। क्लियर है यहां तक? तो अगर वन बाई फिफ्थ शेयर अमित से ले रहा है तो विद्या से कितना लेगा मुझे बताओ। चिंतन अपने हिस्से का वन अपॉन फाइव अमित से ले रहा है तो विद्या से कितना लेगा, सिर्फ इतना बता दो। Very good Divyanshu, very good Muskan Satakshi, very good. यानी कि वो फोर बाई फाइव लेगा, ठीक है, फोर बाई फाइव जो भी उसका हिस्सा है उसका फोर बाई फाइव जो है वो लेगा किससे, विद्या से। और वो टोटल दे रखा है कितना है, फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। मतलब जो भी चिंतन, जो भी विद्या का शेयर होगा उसका फोर अपॉन फाइव जो है वो कितना बनेगा, ट्वेंटी फाइव बनेगा, मुझे इतना पता है। जो भी विद्या का शेयर होगा उसका फोर अपॉन फाइव जो है वो बनेगा फोर अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो मुझे बताओ किस चीज का फोर अपॉन फाइव जो है वो फोर बाई ट्वेंटी फाइव बनेगा, बोलो किस चीज का, किस नंबर का four upon five four upon twenty five बनेगा, बताओ, बताओ क्लास किसका। अगर मैं इसे क्लास वन अपॉन फाइव लिख दूं तो वन अपॉन फाइव का फोर अपॉन फाइव कितना बनेगा, फोर बाई ट्वेंटी फाइव। तो यानी कि चिंतन का जो शेयर है वो कितना है क्लास, वन अपॉन फाइव है, और उसका फोर अपॉन फाइव ट्वेंटी फाइव है और वन अपॉन फाइव का वन अपॉन फाइव है वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। आप इन दोनों को जोड़ के देख लेना, ये वन बाई फाइव ही बनेगा। टेढ़ा क्वेश्चन है क्लास, लेकिन मैंने करा दिया आपको फिर भी, ठीक है। तो मुझे बताओ अमित के पास पहले कितना था, थ्री बाई फाइव, कितना घटा दोगे वन अपॉन ट्वेंटी फाइव। विद्या के पास कितना था, टू बाई फाइव, कितना घटा दोगे आप, फोर बाई ट्वेंटी फाइव। और चिंतन के पास तो है ही वन बाई फाइव, तो ये पच्चीस आएगा। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव थ्री जा fifteen minus one, fourteen upon twenty five, ये भी एलसीएम आएगा ट्वेंटी फाइव। फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू जा टेन, टेन माइनस फोर कितना आएगा, सिक्स अपॉन ट्वेंटी फाइव। और इसको ट्वेंटी फाइव बनाएंगे फाइव फाइव से मल्टीप्लाई करके, तो ये आ जाएगा आपका फाइव अपॉन ट्वेंटी फाइव। तो तीनों की जो रेशियो आएगी fourteen ratio six ratio five. Okay, answer इसमें आएगा fourteen ratio six ratio five. अगर आपको सेक्रीफाइस ही निकालना हो तो आप ओल्ड माइनस न्यू कर दोगे, सेक्रीफाइस आ जाएगा। क्लियर है? ओल्ड माइनस न्यू करोगे तो क्या आएगा आपका, सेक्रीफाइसिंग आ जाएगा। आगे बात समझ, ओके, तो ये हो गया क्लास आपके यहाँ तक 18 क्वेश्चन हम लोगों का बिल्कुल डन हो गया। ओके, चलो अब आते हैं क्लास एक और क्वेश्चन पे, यहाँ पे 29 क्वेश्चन। चलो आ जाओ सब लोग 29 क्वेश्चन बनाओ। 29 पे आओ, क्वेश्चन नंबर 29। अनु और Bhagwan were partners in a firm. Anu और भगवान जो हैं वो पार्टनर्स हैं किसी फर्म में, और अनु और भगवान की रेशियो कितनी है? 3:1। Goodwill appear in the books 4,40,000। बेटा एक बात बताओ, जो गुडविल बुक्स में अपीयर है, जो गुडविल बुक्स में अपीयर है हम क्या करेंगे उसको? जो गुडविल बुक्स में अपीयर है हम क्या करेंगे? राइट ऑफ करेंगे। वेरी गुड। तो आप ध्यान रखना, जो भी गुडविल बुक्स के अंदर अपीयर है, जो भी गुडविल बुक्स के अंदर अपीयर है हम क्या करेंगे क्लास को? राइट ऑफ करेंगे। जो भी गुडविल बुक्स के अंदर अपीयर है हम राइट ऑफ करेंगे। राइट ऑफ की एंट्री क्या होती है? Old partners capital account debit to goodwill. Write off की एंट्री क्या होती है बेटा? Old partners capital account debit to goodwill. Write off की एंट्री होगी old partners capital account debit to goodwill account. ये आपने ध्यान रखना। ओके, चलो आप देखते हैं यहाँ पे आगे लिखा है न्यू रेशियो कितनी है class? 3:2:1। नई रेशियो कितनी दी है क्लास? 3:2:1। आपको जो न्यू रेशियो दी हुई है ये दी हुई है 3:2:1। और राजा ला रहा है 1 लाख कैपिटल और necessary cash for goodwill premium, और जो गुडविल है पूरे फर्म की वो 2.5 लाख है। तो सबसे पहले काम करो आप sacrificing Ratio निकालो। फॉर्मूला क्या हो sacrificing Ratio का? sacrificing Ratio का फॉर्मूला क्या होता है? Old ratio minus new ratio. Sacrificing ratio का जो फॉर्मूला है वो क्या होता है class? Old ratio minus new ratio. जो sacrificing Ratio है इसका फॉर्मूला क्या होता है? Old ratio minus new ratio. Old में से न्यू घटा दोगे तो आपका आ जाएगा sacrificing Ratio. क्लियर है यहाँ तक? तो आप चेक करो अनु और भगवान, इनका ओल्ड कितना है? 3/4 1/4, और इनका न्यू कितना है क्लास? 2/5 और 2/5। अनु और भगवान का ओल्ड माइनस न्यू, ओल्ड भी दिया हुआ है आपको, न्यू भी दिया हुआ है। क्लियर है यहाँ तक? एलसीएम आएगा 20, 15 माइनस 8, 7/20, 20 आएगा, 5 माइनस 8 माइनस 3/20।
अगर किसी पार्टनर का sacrificing Ratio माइनस में आ जाए, अगर किसी पार्टनर का sacrificing Ratio माइनस में आ जाए, इसका मतलब वो सेक्रीफाइस नहीं कर रहा क्लास, इसका मतलब वो गेन कर रहा है। अगर किसी पार्टनर का sacrificing Ratio माइनस में आ जाए, इसका मतलब वो सेक्रीफाइस नहीं कर रहा क्लास, वो गेन कर रहा है। क्लियर है यहाँ तक? वो क्या कर रहा है? गेन। तो इस सिचुएशन में हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ध्यान से समझना, इस सिचुएशन में हम क्या करने वाले हैं। क्लियर है यहाँ तक? अगर किसी का sacrificing Ratio माइनस में आ जाए, क्लियर है यहाँ तक, तो इसका मतलब वो सेक्रीफाइस नहीं कर रहा, वो गेन कर रहा है। ओके, तो करेंगे क्या, देखो नया पार्टनर कैपिटल आता है तो आप क्या एंट्री पास करोगे? कैश अकाउंट डेबिट टू, कौन लेके आ रहा है क्लास? राजा। हाँ, साइड चेंज हो जाएगी और फर्म से मल्टीप्लाई कर देंगे। वेरी गुड, याद है आप लोगों को। ऐसे क्वेश्चन हैं जो आपको रिवीजन चाहिए before exam. Cash to Raja, और गुडविल लाने की एंट्री क्या होगी? Cash to premium for goodwill. मुझे बताओ कितनी गुडविल लेके आएगा वो? पूरे फर्म की कितनी है? ढाई लाख। राजा का हिस्सा कितना है? राजा का हिस्सा कितना है? वन बाई फाइव, तो कितना बनेगा? पचास पचास। कैश टू राजा आएगा एक लाख एक लाख, और cash to premium for goodwill आएगा पचास हजार पचास हजार। अगली एंट्री आप क्या पास करोगे? Premium for goodwill account debit. देखो नॉर्मली हम क्या करते हैं, जो प्रीमियम पचास हजार लेके आया है वो लिख देते हैं क्या, टू अनु और भगवान, टू अनु टू भगवान। बेटा मेरी बात ध्यान समझना सब यहाँ पे, टू अनु और टू भगवान। अब इस सिचुएशन के अंदर क्या हो रहा है कि भगवान का नेगेटिव आ गया, भगवान का क्या आ गया क्लास? नेगेटिव। तो हम साइड को चेंज कर देंगे, भगवान का नेगेटिव आ गया, हम साइड को चेंज कर देंगे। तो भगवान का आप यहाँ डेबिट लिख दोगे, भगवान कैपिटल अकाउंट, साइड को चेंज कर देना। जिस पार्टनर का sacrificing Ratio माइनस में आ जाए उसकी साइड को चेंज कर देना, ठीक है। और मल्टीप्लाई करना पूरे फर्म की गुडविल से। मल्टीप्लाई किससे करोगे? पूरे फर्म की गुडविल से। तो थ्री बाई ट्वेंटी कर दो, ये आएगा सैंतीस हजार पाँच सौ।
और ये आएगा eighty seven thousand five hundred. ये हो गया खत्म, यही करना था बस। किसी भी पार्टनर का sacrificing Ratio अगर नेगेटिव आ जाए तो इसका मतलब वो सेक्रीफाइस नहीं कर रहा है, वो गेन कर रहा है। तो आपने साइड को चेंज कर देना है और साइड को चेंज करने के बाद मल्टीप्लाई जो करोगे आप वो पूरे फर्म की गुडविल से मल्टीप्लाई करोगे। साइड को चेंज करके जो मल्टीप्लाई आप करोगे वो पूरे फर्म की गुडविल से करोगे। बस इतनी बात आपने ध्यान रखनी है। साइड को चेंज करो और मल्टीप्लाई किससे करो, पूरे फर्म की गुडविल से। ठीक है, यहाँ तक आपने क्लास ध्यान रखना है। साइड को चेंज करके पूरे फर्म की गुडविल से आपने मल्टीप्लाई कर देना है। डन। चलो आगे और क्वेश्चन देखते हैं। चलो 14, अब आते हैं hidden Goodwil पे। आ जाओ hidden Goodwil पे। कंबाइन एंट्री मत करना बेटा, गुडविल हाँ जो कैपिटल और गुडविल आ रहा है उसकी कर सकते हो, जो कैपिटल लेके आता है ना और गुडविल लेके आ रहा है, दोनों की कंबाइन एंट्री कर सकते हो बिल्कुल। चलो hidden Goodwil कॉन्सेप्ट याद है आपको? hidden Goodwil का कॉन्सेप्ट याद है? क्या करते हैं, एक्स वाई पार्टनर्स हैं, दोनों कितनी कैपिटल है पचास हजार। जेड एडमिट हो रहा है वन फोर्थ शेयर के लिए, जेड कितनी कैपिटल लेके आ रहा है? मुझे एक बात बताओ, अगर वन फोर्थ के लिए अस्सी ला रहा है, वन फोर्थ के लिए अस्सी ला रहा है, वन फोर्थ के लिए अस्सी ला रहा है, तो फोर बाई वन कर दोगे तो कितना बनेगा? अगर वन फोर्थ के लिए अस्सी ला रहा है तो रेसिप्रोकल कर दोगे फोर बाई वन, तो फोर बाई वन के लिए क्लास पूरे फर्म की कितनी गुडविल आएगी? पूरे फर्म की आएगी क्लास कितना, तीन लाख बीस हजार। वन फोर्थ के लिए आएगा एटी थाउजेंड और पूरे फर्म के लिए कितना आएगा तीन लाख बीस हजार। उसके ही शेयर को उसकी कैपिटल से रेसिप्रोकल करके मल्टीप्लाई कर दोगे तो आ जाएगा आंसर। आगे बात समझ। अब तुम्हें इस फर्म की गुडविल से ऑल सॉरी फर्म की कैपिटल से सारे पार्टनर की कैपिटल घटाना है। तो जरा बताओ एक्स की कितनी है पचास, वाई कितनी है पचास, जेड कितनी है अस्सी। एक चीज और दी है क्वेश्चन में, चेक करना क्या दिया गया है। प्रॉफिट कैपिटल में ऐड होता है या लेस होता है? प्रॉफिट कैपिटल में ऐड होता है या लेस होता है? वेरी गुड, प्रॉफिट कैपिटल में ऐड होता है, कर दो ऐड।
बेटा अब ये बात तो आपको जरूर पता होनी चाहिए कि पी एंड एल का क्रेडिट बैलेंस प्रॉफिट होता है और पी एंड एल का जो डेबिट बैलेंस है वो लॉस होता है। ये बात तो देखो मैं आपको चेंज इन पीएसआर में भी बता चुका हूँ। तो ये एक लाख जो आएगा वो आएगा hidden Goodwil. खत्म नहीं हुआ है काम अभी। जेड का शेयर निकालो, जेड का शेयर कितना है, जेड का शेयर। अच्छा कोई मुझे एक बात बताएगा, क्या इस क्वेश्चन में कहीं भी लिखा है कि नया पार्टनर गुडविल लेके आ रहा है? क्या इस क्वेश्चन में कहीं भी लिखा हुआ है कि नया पार्टनर गुडविल लेकर आ रहा है? कहीं भी लिखा है लेके आ रहा है? इसमें नहीं लिखा। बेटा एक बात ध्यान रखना, जब कभी भी, जब कभी भी ऐसा लिखा हो कि वो लेके आ रहा है गुडविल, तभी हम लाने की एंट्री पास करेंगे, अदरवाइज हम ना लाने की एंट्री पास करेंगे। अदरवाइज हम गुडविल ना लाने की एंट्री पास करेंगे। अगर ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि वो गुडविल लेकर आ रहा है, इसका मतलब वो नहीं ला रहा। तो जो गुडविल ना लाने की एंट्री होगी, जो गुडविल ना लाने की एंट्री होगी वो क्या होगी class? New current account debit. कोई बच्चा कैपिटल लिखेगा तो भी चलेगा, no problem. New current account debit to old partners capital account, ये ना लाने की एंट्री होती है, new current to old capital. बेटा क्वेश्चन में लिखा है, क्वेश्चन पढ़ लो एक बार, दिख जाएगा क्वेश्चन में। तो पच्चीस हजार है और किस रेशियो में होगी? सेक्रीफाइसिंग। क्वेश्चन साइलेंट है तो ओल्ड रेशियो ही सेक्रीफाइसिंग के बराबर है, और ओल्ड अगर आपको नहीं दिया तो ओल्ड इक्वल माना जाता है। अगर आपको ओल्ड भी नहीं दिया गया तो आप ओल्ड को इक्वल मानोगे, तो ये एंट्री होगी। ओके, तो आपने ये करना था इस क्वेश्चन में, तो आपका hidden Goodwil वाला कॉन्सेप्ट भी अच्छे से क्लियर हो गया। न्यू रेशियो क्लियर है, बेसिक Journal Entry क्लियर है, ठीक है, और आपका hidden Goodwil वाला टॉपिक भी क्लियर है। बेटा कोई अगर कैपिटल लिखेगा तो भी सही है, बिल्कुल पूरे नंबर मिलेंगे, ठीक है। पता नहीं किसी ने आपको बता दिया हो करंट ही लिखना है, ऐसा कुछ भी नहीं है। कैपिटल लिखोगे तो भी बिल्कुल पूरे नंबर मिलेंगे, बिल्कुल करेक्ट है। कैपिटल अकाउंट डेबिट हो सकता है, बिल्कुल हो सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। जब पुराने पार्टनर गुडविल को विड्रॉ करते हैं तो ओल्ड टू कैश, तब भी हम एंट्री पास करते हैं। तो ये कैपिटल करंट दोनों लिख सकते हो, तुम्हारी मर्जी है, कुछ भी लिख लेना, दोनों ही करेक्ट है। कैपिटल भी ठीक है और करंट भी ठीक है, तो तुम्हारी मर्जी है, तुम इसे कैपिटल लिखना चाहो या करंट लिखना चाहो, दोनों ही करेक्ट है। ओके, hidden Goodwill क्लियर। अब आते हैं क्लास जरा फुल फ्लेज क्वेश्चन के ऊपर, इसके फुल फ्लेज क्वेश्चन के ऊपर। बेटा रीवैल्यूएशन अकाउंट, कैपिटल अकाउंट, ये सारी चीजें आपको आती हैं। तो अब हम फुल फ्लेज क्वेश्चन पे आ रहे हैं। तो अभी हम लोग क्या करने वाले हैं क्वेश्चन के अंदर, पूरा बनाएंगे, रीवैल्यूएशन बनाएंगे, कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, ठीक है, सब चीज बनाएंगे और कंप्लीट क्वेश्चन। तो बेसिक चीजें हम लोगों का सारा का सारा अभी डन हो गया है। यहाँ तक कोई दिक्कत परेशानी किसी को तो बताओ। चलो आ जाओ जरा अब क्वेश्चन नंबर 65 पे। पहले पूरा क्वेश्चन आराम से पढ़ेंगे, फिर रीवैल्यूएशन अकाउंट बनाएंगे, कैपिटल अकाउंट बनाएंगे और नई वाली बैलेंस शीट तो इस चैप्टर में आपको बनानी ही नहीं है, तो बस रीवैल्यूएशन और कैपिटल अकाउंट आपको बनाना है और उसकी टोटलिंग वगैरह करके हम उसी से एंट्री सीखेंगे। क्लियर है यहाँ तक? हम उसी से एंट्री सीखेंगे। क्लियर है यहाँ तक? उसी से हम लोग क्या करेंगे क्लास, एंट्री सीखेंगे। 65 एक्स वाई पार्टनर्स हैं, रेशियो कितनी है बताओ क्लास? फाइव रेशियो थ्री। तीनों का कैपिटल लेते हैं, तीनों का बेटा hidden Goodwill के अंदर हम ऑल पार्टनर्स कैपिटल लेते हैं, नया का भी लेते हैं और पुराने का भी। देखो ये जो कैपिटल है ना, ये एक्स का है, ये वाई का है, ये जेड का है और ये प्रॉफिट है। तीनों का कैपिटल लेते हैं बेटा, तीनों का, सबका लेते हैं और प्रॉफिट जो दिया होता है वो भी लेते हैं। चलो 65 क्वेश्चन पे आ जाओ आप। एक्स वाई की रेशियो दे रखी है फाइव रेशियो थ्री और आगे लिखा है कि इन्होंने जेड को एडमिट किया वन एट शेयर के लिए। Z bring twenty thousand capital, twelve thousand goodwill, Z acquire his share entire his share from X. बेटा इस लाइन का मतलब क्या है मुझे कोई बताएगा? इस लाइन का क्या मतलब है? जेड जो है acquire his share from X, Z अपना सारा का सारा शेयर एक्स से ले रहा है। सेक्रीफाइस कौन कर रहा है अकेला? सेक्रीफाइस दोनों कर रहे हैं, अकेला कोई कर रहा है? सेक्रीफाइस अकेला कौन कर रहा है? एक्स कर रहा है। सेक्रीफाइस जो कर रहा है वो अकेला कौन सेक्रीफाइस कर रहा है क्लास? एक्स अकेला सेक्रीफाइस कर रहा है। तो जो गुडविल बटेगा वो दो में बटेगा या सिर्फ एक्स में बटेगा? जो गुडविल बटेगा वो दो में या सिर्फ एक्स में? सिर्फ एक्स में, क्योंकि अकेला कौन सेक्रीफाइस कर रहा है? एक्स सेक्रीफाइस कर रहा है। ठीक है, चलो ये बात भी समझ आ गई मुझे। लिखा है कि employ provident fund increase by पांच हजार, बड़ो घाटा या फायदा?
एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड जो है वो पाँच हजार से बढ़ गया, तो घाटा या फायदा? वेरी गुड, नुकसान है, घाटा हो गया। ईपीएफ दस था, अब पंद्रह हो गया। पहले हमें वर्कर को दस लौटाने थे, अब पंद्रह लौटाना है। ईपीएफ बढ़ेगा तो ये हमारे लिए क्या है क्लास? ईपीएफ के बढ़ने से हमारे लिए घाटा है। और घाटा कहाँ जाता है? रिवैल्यूएशन में, डेबिट साइड। मैं पहले क्वेश्चन को बिल्कुल एनालाइज कर रहा हूं, फिर मैं कराऊंगा आपको। B point, all debtors are good. अच्छा, ऑल डेटर्स आर गुड का मतलब क्या है? सारे डेटर अच्छे हैं, कोई भी पैसा नहीं डूबने वाला है। तुमने जो पहले छह सौ रुपये का प्रोविजन बना रखा है, जो तुमने छह सौ रुपये का प्रोविजन बना रखा है, उसे आप रीवैल्यूएशन में किस साइड दिखा दो? Credit side. छह सौ रुपये का जो तुमने प्रोविजन बना रखा है उसे तुम रीवैल्यूएशन में किस साइड दिखा दो class? Credit side. Okay, next, stock includes तीन हजार फॉर ऑब्सोलेट आइटम। खराब हो गया स्टॉक, तीन हजार का खराब स्टॉक है, तो खराब स्टॉक कहाँ दिखाओगे आप? रीवैल्यूएशन में डेबिट साइड। खराब स्टॉक जो है रीवैल्यूएशन में आप किस साइड दिखाओगे? Debit side. अगला, creditors are to be paid one thousand more. Creditors को एक हजार रुपए ज्यादा देना, ऑब्सोलेट मतलब डैमेज। क्रेडिटर्स को आपने एक हजार रुपए ज्यादा देना है, ठीक है, क्रेडिटर्स को आपने एक हजार रुपए ज्यादा देना है, तो ये तो घाटा हो गया आपका रीवैल्यूएशन में। अच्छा, इसमें ना कम ज्यादा नहीं बोल रहा, सीधे बोल रहा सत्तर। पहले कितने का था बोलो? पहले फिक्स असेट कितने का था? अस्सी का। अब कितना हो गया? सत्तर। कितना घाटा हुआ? अस्सी का सत्तर हुआ, कितना घाटा हुआ? दस हजार रुपये घाटा हुआ। चलो, हमने सारी चीजें सीख ली हैं। अब इन चीज के बेसिस पे हम लोग जो है वो अकाउंट बनाना स्टार्ट कर देते हैं। तो आप मेरे साथ साथ पूरा का पूरा अकाउंट बनाना सीखोगे कि किस तरीके से हम लोग अकाउंट बनाते हैं। ओके, और फिर हम लोग क्या करेंगे, इसकी एंट्री भी सीखेंगे कि अकाउंट्स को देखकर एंट्री हम लोगों को कैसे पास करनी होती है। चलो आ जाओ। क्वेश्चन नंबर था सिक्सटी फाइव, सॉल्यूशन। सबसे पहले हम बनाते हैं इसके अंदर, सबसे पहले हम डिटेल लिखते हैं। डिटेल बेटा, डेटर आपका बढ़ गया ना, प्रोविजन हट गया तो डेटर बढ़ गया। आप सोच रहे थे कल को आपका पैसा डूबेगा, लेकिन डूबा नहीं, डेटर अच्छे हैं तो ये तो फायदा हुआ रिवैल्यूएशन में, क्रेडिट साइड आएगा। प्रोविजन कम हो गया, प्रोविजन बढ़ता है तो रिवैल्यूएशन में डेबिट लिखते हैं, प्रोविजन कम होगा तो रिवैल्यूएशन में क्रेडिट।
Sacrifice by X only, अकेला कौन सेक्रीफाइस कर रहा है? एक्स सेक्रीफाइस कर रहा है, ठीक है। जेड आ रहा है वन एट शेयर के लिए। चलो अब जरा बना लेते हैं revaluation account, capital account. Balance sheet तो बनाना नहीं है हम लोगों को, हट गया सिलेबस से, तो ज़्यादा चांस एंट्री का है, इसीलिए मैं आपको अगली क्लास में भी कुछ और अच्छे अच्छे क्वेश्चंस कराऊंगा जहाँ पे आपकी जम के अच्छे से प्रैक्टिस हो जाएगी। पर्टिकुलर्स और थोड़े बहुत क्वेश्चन आप बना लीजिए, पेपर का रिवीजन है, पेपर पोस्टपोन हो गया तो हम लोग रिवीजन ऐसी कर रहे थे कि हर चैप्टर के कुछ कुछ अच्छे क्वेश्चन को रिवाइज कर लो, जिससे ओवरऑल चैप्टर जो है वो आपका रिवीजन में आ जाए। टू एम्प्लॉयज प्रोविडेंट फंड कितने से बढ़ गया है? पाँच हजार से। ऑल डेटर्स आर गुड, तो जो आपने प्रोविजन ऊपर बना रखा है ना छह सौ रुपये का, वो प्रोविजन खत्म। बेटा इस चैप्टर में बैलेंस शीट नहीं आएगी, एडमिशन चैप्टर के अंदर बैलेंस शीट नहीं आएगी, सिलेबस से हट गया है, ठीक है, इसीलिए नहीं करा रहा मैं आपको। टू स्टॉक तीन हजार का खराब हो गया स्टॉक। क्रेडिटर्स को एक हज़ार ज़्यादा देना है तो ये तो घाटा ही है अगर आप एक हज़ार ज़्यादा पे करोगे। फिक्स असेट जो है वो कितने का था? अस्सी का था, सत्तर हो गया, दस का ये नुकसान हो गया। तो हम टोटल कर लेते हैं, पाँच तीन आठ एक नौ, उन्नीस हज़ार, अठारह चार सौ, किस नाम से आएगा? By revaluation loss transfer to capital account of, कौन कौन है इसमें? एक्स वाई जी। पर आप ओल्ड रेशियो में बांटते हो, जो भी रीवैल्यूएशन का गेन है, जो भी रीवैल्यूएशन का लॉस है, मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था, आप ओल्ड रेशियो में बांटोगे, ठीक है। तेईस सौ इंटू पाँच ग्यारह पाँच सौ, तेईस सौ इंटू तीन सिक्सटी नाइन हंड्रेड। बेटा रीवैल्यूएशन में कोई दिक्कत परेशानी किसी को? रीवैल्यूएशन में कोई दिक्कत? चलो वेरी गुड। और पता है मार्किंग कैसे होती है? मैंने आपको कई बार बताया, ये सही है, ये सही है, ये सही है, हर स्टेप की मार्किंग है। जितने स्टेप सही होंगे उतने नंबर मिलेंगे। तो आप कोशिश करो, जो कमजोर बच्चा है ना, जो कह रहा है सर मेरा पूरा आंसर नहीं आता, नो वरी यार, पूरा नहीं आ रहा, कोशिश करो ज़्यादा से ज़्यादा आए। हर स्टेप के नंबर है, आठ में से आठ नहीं तो छः मिले, छः नहीं तो पाँच मिले, चार मिले, तीन मिले, जीरो ना मिले बस। तो अटेम्प्ट तो करके आओगे आप। पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट, तीन पार्टनर्स हैं एक्स वाई जेड। मुझे ओल्ड, मुझे एक बात बताओ, इस क्वेश्चन में ओपनिंग बैलेंसेस कितना दिया हुआ है? प्लीज चेक करो बुक में। जो क्वेश्चन नहीं देख रहा उसको तो आधा ऐसी समझ नहीं आएगा, क्वेश्चन देखना बहुत जरूरी है। सत्तर इकतीस, इस क्वेश्चन में मुझे बताओ बांटने वाले कितने आइटम हैं? बांटने वाले आइटम कितने हैं इस क्वेश्चन में? कितने आइटम है जो बढ़ जाएगा? दो, डब्ल्यू सी आर है और ये पी एन एल। जल्दी से मुझे बताओ क्लास, ये लॉस है या प्रॉफिट है? ये लॉस है या प्रॉफिट है? बेटा कई बार बताया है कि पी एन एल का अगर असेट साइड है तो ये डेबिट बैलेंस है, और डेबिट बैलेंस क्या होता है? लॉस होता है, ठीक है। तो बांट दो, चौबीस सौ है। पहले तो आप एक काम करो, यहाँ पे लॉस लिख लो, to revaluation loss, to revaluation loss ग्यारह हज़ार पाँच सौ, छः हज़ार नौ सौ by W C R to P N L. चौबीस सौ है तो ये आएगा पंद्रह सौ और नौ सौ। और जो डब्ल्यू सी आर है workman compensation reserve, W C R है वर्कमैन कॉम्पनसेशन रिजर्व, वो है फिफ्टी एट हंड्रेड का। बेटा ई पी एफ कभी नहीं बढ़ता, इस बात को कॉपी में लिखो, अभी अभी कॉपी के पीछे लिखो इस चीज को। ई पी एफ एम्प्लॉय का पैसा है, तुम एम्प्लॉय का पैसा बांट लोगे? बताओ जरा। ई पी एफ एम्प्लॉय का पैसा है, एम्प्लॉय के पैसे को तुम कैसे बांट लोगे भाई? क्या मैंने आपको ई पी एफ लिखवाया था कहीं भी बटने वाले आइटम में? बोलो, क्या ई पी एफ लिखवाया था मैंने कहीं भी बटने वाले आइटम में? फिर ई पी एफ थोड़ी बढ़ेगा, I F R होगा, डब्ल्यू सी आर होगा, वो बढ़ेगा। ओके, बांटने वाला आइटम हो गया। अब सुनो, सुनो सब लोग, नया पार्टनर कितनी कैपिटल लेके आएगा वो आप यहाँ लिख दोगे बाई बैंक करके। नया पार्टनर जो भी कैपिटल लेकर आएगा वो बाई बैंक करके यहाँ लिख दोगे बीस हजार, और जो भी गुडविल लेकर आएगा वो आएगा बाई प्रीमियम फॉर गुडविल। बस आप, आपको बता दूं, बस यही है। मुझे बताओ सिर्फ मैंने अकेला एक्स में क्यों लिखा गुडविल, अकेला एक्स में क्यों लिखा?
क्योंकि सेक्रीफाइस अकेला कौन कर रहा है, सेक्रीफाइस अकेला कौन कर रहा है क्लास? एक्स। जाहिर सी बात है, सेक्री-, सेक्रीफाइस अकेला एक्स करेगा तो सारा का सारा गुडविल एक्स में ही बटेगा। ये इस क्वेश्चन का एक अच्छा पॉइंट था। तो इस क्वेश्चन में काफी सारे पॉइंट आ गए। तो अब हम टोटल कर लेते हैं क्लास, यहाँ पे और तो कुछ बचा नहीं है, सारी चीज़ तो हमने कर ही ली। तो यहाँ पे तीनों पार्टनर का जो बैलेंस आएगा वो आएगा to balance C D, closing balance आएगा 3625, ये आ गया 12,000 प्लस 70,000, ये आएगा 85625, 85625 माइनस ग्यारह पाँच सौ माइनस पंद्रह सौ, seven two six two five, seven two six two five. इसका देखते हैं thirty one thousand two one seven five, ये आ गया three three one seven five, three three one seven five minus नौ सौ माइनस छः हज़ार नौ सौ, ये आएगा 25375, ये आ गया बीस हज़ार, बीस हज़ार, बीस। ये क्लास हमारा क्वेश्चन हो गया कंप्लीट। अब हम करेंगे इसकी Journal Entries. पहले कॉपी निकालो और जो बोल रहा हूं फटाफट वो लिखो, जो बोल रहा हूं फटाफट लिखो। पहले जनरल रूल ADMISSION, ADMISSION का जनरल रूल लिखो फटाफट, और भूलना मत अगली क्लास में आप करोगे क्वेश्चन। ADMISSION बड़ा चैप्टर है, दो क्लास अगर रिवीजन के लिए देते हैं तो कोई समस्या नहीं है, तो बी केयरफुल, अच्छे से पढ़ के एकदम आना। रीवैल्यूएशन अकाउंट की एंट्री होगी, सबसे पहले रीवैल्यूएशन अकाउंट की एंट्री होगी। रीवैल्यूएशन अकाउंट की हमेशा तीन एंट्री होंगी, रीवैल्यूएशन की हमेशा तीन एंट्री होंगी। रीवैल्यूएशन की आपको तीन एंट्री पास करनी है, रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री पास होंगी। दूसरी चीज, डिस्ट्रीब्यूबल आइटम की एंट्री पास होगी। जो डिस्ट्रीब्यूबल आइटम है ना, बताओ क्लास क्या क्या है, G R, P and L, W C R, I F R, goodwill, advertisement, suspense. और देखो जितनी फ्रिक्वेंटली मुझे याद है उतना ही याद होगा आपको, ठीक है।
ठीक है बेटा, जब भी प्रीमियम बटेगा ना तो प्रीमियम बाई साइड ही बटेगा, प्रीमियम जब भी बटेगा वो बाई साइड ही बटेगा। क्लियर है? जो प्रीमियम फॉर गुडविल है वो बाई साइड बटेगा। हर चीज फिक्स है, अपोजिट साइड बटेगा, इसमें दिक्कत क्या है? ये ओपनिंग बैलेंस है, ये डब्ल्यू सी आर अपोजिट साइड बटता है, बैलेंस शीट में लायबिलिटी साइड था, नया पार्टनर कैपिटल आया, नया पार्टनर गुडविल आया, वो बट गया, लॉस इधर आ गया, और ये जो बैलेंस शीट में दे रखा है अपोजिट साइड बटेगा, जो बैलेंस शीट में लायबिलिटी इधर है वो इस तरफ बढ़ जाएगा और जो इधर है वो इस तरफ बटेगा। बांटने वाला आइटम चेंज इन पीएसआर में बता रखा है पिछली क्लास में पूरा का पूरा, अब क्या बताना है उसमें। डिस्ट्रीब्यूबल आइटम की एंट्री पास करोगे, वो जितने भी आइटम होंगे, जितने पॉइंट होंगे उतनी एंट्री पास होगी। इसके अलावा जो जर्नल एंट्री लिखवाई थी ना आपको, जो जर्नल एंट्री लिखवाई थी, नया पार्टनर कैपिटल लाएगा, नया पार्टनर गुडविल लाएगा, उसकी एंट्री। तो बेटा बस इतनी चीज़ों की एंट्री पास होनी है एडमिशन में और कुछ नहीं, खत्म। इतनी चीज़ों की आपने एंट्री पास करनी है और कुछ नहीं। रिवैल्यूएशन की तीन एंट्री, डिस्ट्रीब्यूबल, और ये रिटायरमेंट में भी काम आएगा, आगे ध्यान रखना, ये सेम चीज़ रिटायरमेंट में भी रिपीट होंगी, तो रिटायरमेंट में आपको दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो देखो रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री आप कैसे पास करोगे, सब लोग देख लो, रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री आप कैसे पास करोगे। रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री, पहली तो आप एंट्री क्लास इन सब की पास करोगे। एंट्री क्या होगी? रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट। बोलो एंट्री क्या करोगे आप? आप फॉर्मेट बना लेना, वैसे फॉर्मेट तो दिया हुआ रहता है तो आप देख लेना। Revaluation account debit to employee provident fund, to stock, to creditors, to creditors, to fix asset. जोड़ो कितना बनेगा? पाँच तीन एक और दस, कितना आएगा क्लास यहाँ पे? नाइनटीन थाउजेंड। अब जो बाई साइड है इसकी एंट्री क्या होगी? बाई साइड जो उसकी एंट्री क्या करोगे? Provision for doubtful debts account debit to revaluation account.
छः सौ छः सौ। और लास्ट में एक एंट्री आपको करनी है गेन या लॉस की। तो गेन या लॉस की आप एंट्री पास करो, X capital account debit, Y capital account debit to revaluation account, अठारह चार सौ, ग्यारह पाँच सौ और छः नौ सौ। नरेशन क्या होगी इसकी? Being assets and liabilities are revalued, being provision is reversed, being revaluation loss debited to partners capital account. जो हो रहा है आप उसी की एंट्री लिखोगे। बीइंग लॉस डिस्ट्रीब्यूटेड ये भी लिख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं। जो हो रहा है, जो कर रहे हो आप उसी की एंट्री लिखोगे। बेटा कभी भी एडमिशन में एंट्री आ जाए रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री आपने लिखनी है, ये ध्यान रखना है। कभी भी अगर आ गया क्लास आपको तो आप रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री लिखोगे। अब इसके बाद रीवैल्यूएशन की तीन एंट्री हो गई, अब इसके बाद आपने कैपिटल की एंट्री पास करनी है। चलो आ जाओ फटाफट। एक बात आप दिमाग में सेट कर लो, पता भी आपको होगा हमेशा, हाँ लिख सकते हो, नरेशन में कोई तकलीफ नहीं है, नरेशन तो कैसे भी लिख दो, बस होना चाहिए लिखा हुआ। बेटा सुनो, बीडी और सीडी की कोई एंट्री पास नहीं करते, पता होना चाहिए आपको। बीडी और सीडी की कभी कोई एंट्री आप पास नहीं करोगे, बीडी और सीडी की कोई एंट्री पास नहीं करोगे। ओके, लॉस की एंट्री हम ऑलरेडी पास कर चुके हैं, लॉस की एंट्री हम ऑलरेडी पास कर चुके हैं, बस अब बाकी जो बचा हम उसकी एंट्री पास करेंगे। तो सबसे पहले डिस्ट्रीब्यूबल आइटम की एंट्री क्या करोगे, X capital account debit, Y capital account debit, ये रहा ना ये टू पी एंड एल, पंद्रह सौ नौ सौ कितना आएगा, चौबीस सौ। अच्छा, और डब्ल्यू सी आर की एंट्री क्या करोगे, W C R account debit to X to Y, डब्ल्यू सी आर कितना है? अट्ठावन सौ था ना, three six two five two one seven five. Okay, अब नया पार्टनर कैपिटल लेकर आएगा तो कैश अकाउंट डेबिट बत्तीस हजार टू जेड कैपिटल, बेटा जेड की कैपिटल कितनी ला रहा है वो बीस। मैं एक साथ कर रहा हूं, तुम्हारी मर्जी है, तुम भी एक साथ कर सकते हो, चाहे अलग अलग भी कर सकते हो। टू प्रीमियम फॉर गुडविल कितनी है? बारह। टू प्रीमियम फॉर गुडविल बारह हजार। और जैसे ही प्रीमियम लाएगा बेटा, प्रीमियम किस में बटेगा? एक्स और वाई में, अकेला एक्स में? वेरी गुड, ये हो गई खत्म एंट्री। आठ नंबर एंट्री भी हो गई और अकाउंट भी हो गया। बेटा रीवैल्यूएशन की एक तो डेबिट साइड की जितनी भी चीज़ें हैं आप उसकी एंट्री पास करोगे, रीवैल्यूएशन अकाउंट डेबिट और debit side to EPF, to stock, to creditors, to fix asset, जो भी होगा वो सारा का सारा कर लोगे। क्लियर है यहाँ तक? और जो क्रेडिट साइड है उसका नाम पहले लिखोगे। देखो मैं आपको ना कोई नई चीज़ नहीं सिखा रहा, आप इलेवन से सीखते आ रहे हो, जर्नल से लेजर और लेजर से जर्नल। और पूरे के पूरे पार्टनरशिप में ध्यान रखना, जब भी आपको एंट्री पास करना हो तो ये जो भी अकाउंट है उसको डेबिट करोगे, टू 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 करके सब लिख दोगे। और जितनी भी चीज़ें बाई साइड लिखी हैं उनको आप पहले लिखोगे, लाइक ये debit to revaluation, X debit, Y debit to revaluation, simple. ये तो रूल समझना है और कुछ नहीं। बिल्कुल डेबिट वाले में same to same cut copy paste. आप ये देखो एंट्री इन्हीं चीजों की होगी, एक रिवैल्यूएशन की, एक बटने वाले आइटम की, एक जो हमने शुरू में एंट्री पढ़ी है। और वो भी बताऊं, दस में से नौ क्वेश्चन में दो ही एंट्री पास होती है। नया पार्टनर कैपिटल ला रहा है, नया पार्टनर गुडविल ला रहा है, बस। विड्रॉ करने की एंट्री ये सब तो होता ही नहीं है, कई क्वेश्चनों में नहीं होता है। सो फाइनली आई होप आप इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लो, अच्छे से फिर से बनाओगे। और आप अगर चाहो तो इस पीडीएफ के जो बाकी क्लास क्वेश्चन है, जैसे सेवेंटी क्वेश्चन है, और मैं इसको अगली क्लास में सेवेंटी क्वेश्चन भी पूरा कराऊंगा, और भी जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और बन सकते हैं वो सारे के सारे अगली क्लास में डिस्कस कराऊंगा। और उसके बाद हम लोग एक और क्वेश्चन भी दे दूंगा आपको, यहाँ पे एक क्वेश्चन कम है, एक क्वेश्चन मैं आपको और दे दूंगा अच्छा सा, और उसको हम पूरा डिस्कस करके नेक्स्ट क्लास में ख़त्म करेंगे इसको। क्लियर है यहाँ तक? तो यहाँ तक आप पढ़ के आना। नेक्स्ट क्लास में जितने भी और पॉइंट होंगे, डाउट होंगे इस चैप्टर के, पूरे इस चैप्टर में जो भी कुछ है, इस चैप्टर के अंदर जो भी कुछ है वो नेक्स्ट क्लास में खत्म कर देंगे, ठीक है? So good night, take care, कल मिलते हैं।